संतान के द्वारा धन प्राप्ति योग कैसे बनता है ये योग जन्म कुंडली में बलवान धनेस नोट करिए जन्म कुंडली में धनेस यानि दुतिय भाव के स्वामी को धनेस कहते हैं बलवान धनेस पंचमेस यानि संतान के स्वामी के साथ कहीं भी यूती बना कर कुंडली में बैठे हो जन्म कुंडली में बलवान धनेस पंचमेस के साथ यूती बना कर बैठे हो तो जातक संतान के आने के बाद या तो धन कमाता है अथवा संतान से धन पाता है वहीं जन्म कुंडली में पंचम स्थान का स्वामी नवम स्थान में नवमेस के साथ बैठा हो यानि संतान भाव का स्वामी भाग्य भाव में भाग्येस के साथ जाकर के बैठा हो तो जातक के जीवन काल में संतान के आने के बाद ही उसका भाग्योदय होता है या यूं कहें कि संतान के द्वारा उसका भाग्य जागरत होता है या यूं कहें कि संतान से वो धन प्राप्त करता है